नो बकवास, सीधी मुद्दे की बात ये आज का वीडियो रहने वाला है दोस्तों, क्योंकि Upcoming Electric Scooter तो काफी है, लेकिन 90% कमेंट आते हैं कि यार सीधा सीधा अंडर वन लाख रुपीज में आने वाले electric scooter के बारे में बताओ। तो गाइज आज का वीडियो आपके लिए होने वाला है, ये खुद कंपनी बोल रही है अफोर्डेबल प्राइस में आने वाली है, फैमिली के लिए Best Electric scooter रहेगी। और सबसे पहले बात, ये अपडेटेड लिस्ट है, नए अपडेट के हिसाब से हमने इसको सभी electric scooter को रैंकिंग किया है। इसमें बजाज चेतक भी है जो कि एक ट्रस्टेड ब्रांड की electric scooter आती है, तो वो भी मॉडल आपको अंडर वन लाख रुपीज में देखने को मिलने वाला है। सब कुछ डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। अगर आप इंटरेस्ट हो आने वाले टाइम में electric scooter लेने का प्लानिंग कर रहे हो तो इस वीडियो को गाइस एंड तक जरूर से जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं पांच नंबर ब्रांड के बारे में जिसको हमने रैंकिंग किया है। रिसेंटली गाइस बजाज के सीईओ ने राकेश शर्मा ने अनाउंसमेंट कर दिया है कि दो मॉडल को हम इस साल में फोकस करने वाले। सबसे पहला सीएनजी बाइक आने वाला है एंड सेकंड जो इसका अंडर वन लाख रुपीज में बजाज की तरफ से Chetak Electric scooter जो कि बीएलडीसी मोटर में रहने वाली है। ऑलरेडी इस पर हमने काफी बातें भी की थी, पुणे मुंबई हाईवे एक्सप्रेस पर भी देखा गया था जिसमें सीधा सीधा दिख रहा है कि पीएमएसएम मोटर हटाकर बीएलडीसी मोटर पर टेस्टिंग चल रही है, क्योंकि बजाज का कहना है कि इंडियन मार्केट में electric scooter तो काफी है, लेकिन इंडिया में electric scooter लेते टाइम कस्टमर प्राइसिंग देखते हैं जो कि इंडिया में बहुत ही ज्यादा है, इसीलिए हम इसमें फीचर्स कम करेंगे, बीएलडीसी मोटर देंगे, तो इसकी वजह से काफी प्राइसिंग जो है बीस तीस हजार कम हो सकती है पहले के मॉडल से। एंड फाइनली राकेश शर्मा जो बजाज के सीईओ है उन्होंने डायरेक्टली कह दिया है कि चार महीने के बाद इस electric scooter को हम लॉन्च करने वाले हैं। अगर हम रेंज की बात करें तो हंड्रेड किलोमीटर तक आपको मिनिमम रेंज मिलेगी, क्योंकि हंड्रेड किलोमीटर से कम होगी तो इंडियन मार्केट में नहीं चल सकती, इसीलिए हंड्रेड किलोमीटर तक तो आपको रेंज मिलेगी ही मिलेगी। लेकिन हाँ दोस्तों, फीचर्स थोड़े से कम होंगे, जैसे कि electric scooter में जो रिक्वायरमेंट है वही फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। ज्यादातर फीचर्स की जिसको जरूरत नहीं है वो इस मॉडल को ले सकता है। उनके लिए खास बजाज चेतक बीएलडीसी में आने वाली है। अगर आपको ट्रस्टेड ब्रांड की electric scooter लेनी है, लॉन्ग टाइम तक चल सके, मेटल बॉडी में आने वाली electric scooter लेनी है, तो आपके लिए ये electric scooter बेस्ट हो सकती है। नेक्स्ट तीन चार महीने तक ये लॉन्च भी होने वाली है। और गाइज इंडिया में अभी सभी ब्रांड जो है under one lakh rupees and affordable price में आने वाले कम फीचर्स वाले electric scooter लॉन्च कर रहे हैं। जैसे कि चार नंबर पर है हीरो मोटोकॉर्प की तरफ से बजट फ्रेंडली electric scooter, जो कि कंपनी सीधी सीधी कह रही है कि एक्सपेक्टेड प्राइस जो इसकी पहले के दो मॉडल से कम ही होगी। मतलब हंड्रेड परसेंटली तो ये कंफर्म है कि प्राइसिंग इसकी कम ही होने वाली है पहले के मॉडल से। एंड ट्रस्टेड ब्रांड की electric scooter है, इसलिए तो काफी कस्टमर इसकी तरफ जाने वाले हैं। जैसे कि होंडा एक्टिवा भी आने वाली है, बट उसको काफी टाइम है क्योंकि कंपनी रेगुलर अपडेट नहीं दे रही है। लेकिन ये न्यूज कंफर्म है कि हीरो मोटोकॉर्प की ये electric scooter जल्दी देखने को मिलने वाली है और काफी वेबसाइट पर ये आर्टिकल भी आ चुका है और मैंने पिछले वीडियो में इसको कवर भी किया था।
100 किलोमीटर तक आपको रेंज देखने को मिलेगी। फ्रंट एंड रियर में आपको स्प्रिंग सस्पेंशन मिलने वाला है। लॉन्गर सीट आपको देखने को मिलेगी, जैसे कि आईसी इंजन में आता है, एक्टिवा में वगैरह, वैसा आपको यहाँ पर सीट काफी बड़ा सीट मिलने वाला है। क्वालिटी यहाँ पर जो है काफी अच्छी होने वाली है, क्योंकि कंपनी फोकस कर रही है कि जैसे आईसी इंजन में स्कूटर आते हैं मेटल बॉडी में, सेम वैसा ही हम इसको लेकर आए। फीचर्स हालांकि आपको इसमें काफी कम देखने को मिलेंगे, जैसे कि नॉर्मल डिजिटल डिस्प्ले देखने को मिलेगा, इसकी वजह से काफी कम प्राइस हो जाती है, क्योंकि इंडिया में बजाज चेतक में ही मेटल बॉडी देखने को मिलती है, दूसरे Electric Scooter में मेटल बॉडी देखने को नहीं मिलती। अगर हम एक्सपेक्टिंग प्राइसिंग एंड लॉन्चिंग की बात करें तो कंपनी खुद कह रही कि दोनों मॉडल से काफी कम प्राइस होगी, तो अंडर वन लाख रुपीज आप इसको बोल सकते हो। और एक्सपेक्टेड लॉन्चिंग की बात करें तो एक दो महीने में ये Electric Scooter इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाली है, क्योंकि उन्होंने पिक्चर भी अनवील की थी जो कि क्लियरली तो नहीं दिख रहा है, बट हाँ Electric Scooter में इनके दम होने वाला है, जो कि एक ट्रस्टेड ब्रांड की Electric Scooter फैमिली के लिए बेस्ट हो सकती है। तो चलिए यार दोस्तों अभी बात करते हैं नेक्स्ट Electric Scooter के बारे में, जो कि इंडियन मार्केट में काफ़ी वेटिंग इसके लिए कस्टमर रुके हैं। रिवॉट की तरफ से rivot Nx 100, ये Electric Scooter guys eighty nine thousand rupees से इनका मॉडल शुरू होता है। ऑप्शन गाइज आपको इसमें काफी मिलने वाली है और पूरी तरह से completely guys electric scooter practical है, काफी बल्कि लुक है, काफी नई जनरेशन के फीचर्स भी मिलने वाले। मतलब अगर आपका बजट कम है तो कम फीचर्स मिलेंगे, अगर आपका बजट थोड़ा सा ज्यादा है तो आपको ज्यादा फीचर्स देखने को मिलेंगे। बुकिंग इनकी चालू है, मई महीने से इनकी जो है टेस्ट राइड चालू होने वाली है और जून से इस Electric Scooter की डिलीवरी भी चालू होने वाली है। और गाइज इसको हमने काफी वीडियोस में कवर भी किया है कि रिवॉट की ये Electric Scooter इंडियन मार्केट में तबाही करने वाली है, जो कि यार 1500 से लेकर 1700 बार चार्जिंग चलेगा। मतलब अगर इसमें 100 किलोमीटर की भी रेंज मिलेगी तो आप 1.5 लाख किलोमीटर तक चला सकते हो। तो ये सिर्फ और सिर्फ पॉसिबल होता है एल एफ ई बैटरी में। फीचर्स भी आपको काफी अच्छे मिलेंगे, इमरजेंसी बैटरी भी देखने को मिलती है जिसको ऑक्सिलरी पावर यूनिट बोला जाता है, जो कि मेन बैटरी में अगर कुछ दिक्कत आती है, कुछ इशू आता है तो आपको इमरजेंसी में ये काफ़ी हेल्प करता है, जिसमें 10-15 किलोमीटर चलेगा, जो कि इंडियन मार्केट में फर्स्ट टाइम Electric Scooter में रिवॉट मोटर्स लेकर आने वाला है। अगर आपको गाइज इसको डिटेल में देखना है तो आप डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, वहां पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट Electric Scooter के बारे में बात करते हैं, एथर की तरफ से रिस्टा Electric Scooter. एथर ब्रांड का सबसे पहला Electric Scooter जिसमें फीचर्स थोड़े से कम होंगे, अच्छे क्वालिटी का मटेरियल होगा और सबसे अलग लुक इन्होंने दिया है, जो कि पहले के एथर Electric Scooter से काफी अच्छा होने वाला है। कंपनी कहती है value for money electric scooter रहेगी, जिसको काफी अच्छा इन्होंने डिजाइन किया है। टेस्टिंग के वक्त काफी टाइम देखी गई है। आपको इसका लुक टीवीएस की आई क्यूब जैसा लगने वाला है, जरा थोड़ा सा हटके है, थोड़ी सी प्रैक्टिकल Electric Scooter होगी, जैसे कि आईसी इंजन वाली स्कूटर आती है वैसा आपको ये लगेगा। फीचर्स की बात करें तो कंपनी ने अभी तक अनवील नहीं की है, बट कंपनी कह रही है कि बजट प्राइस में आएगी तो ज्यादा फीचर्स आपको देखने को नहीं मिलेंगे, नॉर्मल फीचर्स होंगे। स्पेशली ये फैमिली यूज के लिए रहने वाले, जिनको एक फैमिली के लिए Best Electric scooter चाहिए तो उनके लिए एथर ने इसको डिज़ाइन किया है, जल्दी ये लॉन्च करने वाली है अप्रैल महीने में। और सीट की बात करें तो सीट काफ़ी बड़ी है, जैसे कि कंपनी ने ओला से डायरेक्टली कंपेयर करके बताया कि काफ़ी बड़ी सीट होने वाली है, जो कि Electric Scooter में फर्स्ट टाइम एथर प्रोवाइड करने वाला है। फिजिकल की भी मिलने वाली है, तो आपको आईसी इंजन वाली स्कूटर की फील आपको देखने को मिलने वाली है। रेंज की बात करें तो 115 किलोमीटर तक रेंज रहेगी, 2.9 किलोमीटर की बैटरी पैक रहेगा। और कंपनी ने अभी तक इसके ऊपर और भी कई सारे बातें नहीं शेयर की है, बट आपको इसी वीक में काफ़ी अपडेट देखने को मिलने वाले हैं। इसके लिए यार वीडियो को लाइक फटाफट से करो, एक दो दिन लगता है गाइस वीडियो क्रिएट करने में, रिसर्च करने में, एडिटिंग करने में, तो प्लीज़ यार आप एक एक करके लाइक कर दिया करो तो हमें भी थोड़ी सी मोटिवेशन होगी। एक्सपेक्टिंग प्राइसिंग की बात करें तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो वन लाख से लेकर वन लाख टेन थाउजेंड तक इसकी एक्सपेक्टिंग प्राइस रहने वाली है, क्योंकि इनका मेन मकसद तो यही है कि जितना हो सके उतना कम प्राइस में हम इसको लॉन्च करें। तो दोस्तों नेक्स्ट Electric Scooter है एम्पेयर की तरफ से एन एक्स जी। ऑलरेडी इस कंपनी ने काफ़ी टेस्टिंग की है दोस्तों, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक पूरी तरह से ऑफ रोडिंग की है। इसमें आपको थोड़ा सा बजट ज़्यादा होगा, बट ये एल एफ ई बैटरी रहने वाली है, डिस्प्ले इसमें बड़ा मिलेगा, नए जनरेशन की थोड़े से Electric Scooter होगी, लेकिन एल एफ ई बैटरी है तो आपको लाइफ जो बैटरी की सेवन टू टेन ईयर रहने ही रहने वाली है। रेंज की बात करें तो 110 किलोमीटर से लेकर 130 किलोमीटर तक रेंज मिलेगी। स्पीड की बात करें तो 85 के एम पी एच का स्पीड मिलने वाला है, मिड माउंट मोटर मिलेगी और इंडियन मार्केट में ये Electric Scooter अप्रैल के महीने में लॉन्च होने वाली है। एक्सपेक्टेड प्राइसिंग की बात करें तो वन लाख से लेकर वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड तक प्राइस रह सकती है, लेकिन जिनको फीचर्स चाहिए थोड़े से ज़्यादा और अच्छे Electric Scooter चाहिए तो उनके लिए बेस्ट हो सकती है, इसलिए हमने इसको नंबर वन पर रखा है। जिनका भी बजट थोड़ा सा ज़्यादा है, बैटरी लाइफ ज़्यादा चाहिए और थोड़े से फीचर्स भी चाहिए, नई जनरेशन के Electric Scooter चाहिए तो आपके लिए एम्पेयर की एन एक्स जी बेस्ट हो सकती है, क्योंकि काफ़ी कंपनी ने टेस्टिंग की है, काफ़ी अच्छा अट्रैक्टिव लुक मिलने वाला है, जैसे कि एक्टिवा का लुक आता है सेम वैसा आपको लुक देखने को मिलने वाला है। सो गाइज ये थे कुछ पांच Electric Scooter जो कि इंडियन मार्केट में आने वाले टाइम में काफ़ी चलने वाली है, काफ़ी कम प्राइस में ये Electric Scooter रहने वाली है। अगर आपका कोई गाइज डाउट है तो आप कमेंट में जाकर जरूर से जरूर बताइए, हर कमेंट का रिप्लाई मैं देता हूँ। तो चलिए यार दोस्तों मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में।